Hey guys welcome back to the channel hope करता हूँ कि आप लोग काफ़ी ज़्यादा अच्छे होंगे। सो गाइस आज इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं 2022 Hyundai Tucson जो कि DEALERSHIP पर अराइव हो चुकी है। मैं आप लोगों को आज इसके DEALERSHIP के इमेजेस दिखाने वाला हूँ और साथ ही डिस्कस करने वाला हूँ कि क्या कुछ चीज़ें हमें देखने के लिए मिलने वाली है hyundai tucson के अंदर। मैं आप लोगों को बता दूँ कि फोर्थ जनरेशन जो tucson है, इसके ऑलरेडी जो बुकिंग्स है वो ओपन हो चुकी हैं और तीन हज़ार से ज़्यादा जो बुकिंग है वो न्यू tucson को मिल चुकी है। वहीं जो tucson है वो two two hundred and forty six signature outlets के थ्रू सोल्ड की जाएगी, जो कि 125 सिटीज़ के अंदर है। मैं आप लोगों को बता दूं कि जो tucson है वो कंपनी के सेंसुअल स्पोर्टीनेस डिज़ाइन लैंग्वेज के ऊपर डिराइव्ड है और इसके अंदर आपको टोटल दो ट्रिम्स मिल जाएंगी, एक प्लैटिनम और एक सिग्नेचर। यहाँ मैं आप लोगों को कुछ इमेजेस दिखा रहा हूँ जो कि DEALERSHIP पर कैप्चर हुई हैं और ये जो दोनों ही ट्रिम्स हैं ये पेट्रोल एंड डीजल दोनों ही ऑप्शंस के साथ मिल जाएंगी। पेट्रोल के अंदर आपको दो वेरिएंट्स मिलेंगे और डीजल के अंदर थ्री वेरिएंट्स मिलेंगे, including the four wheel drive. So जो फोर व्हील ड्राइव ऑप्शन है वो सिर्फ आपको डीजल के साथ अवेलेबल मिलने वाला है। और साथ ही मैं आप लोगों को बता दूं कि ये प्रीमियम एसयूवी है और इसके अंदर आपको सारे ही फीचर्स मिल जाएंगे। मतलब ये जो कार है ये काफ़ी सारे कंफर्ट, एंटरटेनमेंट और कनेक्टेड कार फीचर्स के साथ इक्विप्ड रहने वाली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो इमेज है ये कैप्चर हुई है जब tucson को मतलब कि ट्रेलर से नीचे की तरफ ऑफलोड किया जा रहा था DEALERSHIP के बाहर, ये वहाँ पर कैप्चर हुई है। और इन इमेजेस क्रेडिट जाता है रशलैंड डॉट कॉम को, जिन्होंने इन इमेजेस को कैप्चर किया और हम लोग के साथ शेयर किया। यहाँ पर आप साफ देख सकते हैं कि जो tucson है यहाँ पर आपको जो फ्रंट है इसका पूरी तरीके से चेंज देखने के लिए मिल जाए। काफ़ी ज़्यादा जो कार है वो स्पोर्टियर लग रही है क्योंकि फ्रंट के अंदर लार्ज पैरामेट्रिक जो ज्वेल फ्रंट ग्रिल है ये काफ़ी ज़्यादा जो अपीलिंग लुक है वो कार को दे रही है। साथ ही जो इसके एलईडी हेडलैम्प्स हैं, इस तरीके के हेडलैम्प्स हमने आज तक कहीं भी नहीं देखे हैं। साथ ही जो इसके एलईडी मल्टी रिफ्लेक्टर हेडलैम्प्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा जो बीम है वो हम ज़रूर देने वाले हैं। काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लुक आ रहा है। और जो डीआरएल्स है वो वर्टिकली प्लेस्ड हैं। और अगर आप एक चीज़ देखेंगे इसके टेल लैम्प्स को तो वो भी आपको एलईडी के अंदर मिलने वाले हैं। साथ ही जो रूफ रेल्स हैं वो मिल रही हैं और साथ ही जो इसके अलॉय व्हील्स हैं वो बिल्कुल चेंज हैं। बिल्कुल जो स्पोर्टी डिज़ाइन है, बॉडी की जो अंदर काफ़ी सारे जो क्रीजेस लाइंस दिए गए हैं उसी तरीके का कुछ एक डिज़ाइन बनाते हुए जो अलॉय व्हील्स हैं उनका भी यहाँ पर डिज़ाइन कैरी फॉरवर्ड किया गया है। 18 इंचज़ के डुअल टोन अलॉय व्हील्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। और यहाँ पर अगर आप एक चीज़ देखेंगे, कार जो है वो काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर और बल्कि लग रही है, जिस वजह से इसको और भी ज़्यादा जो स्पोर्टियर स्टांस है वो यहाँ पर ज़रूर मिल रहा है। मैं आप लोगों को बता दूं कि इसके इंटीरियर में आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिलने वाले हैं। इवन जो इसकी रियर सीट्स होंगी वो रिक्लाइनिंग फंक्शन के साथ आएंगी। 10.25 इंचज़ का डिजिटल डिस्प्ले सिस्टम होगा, डुअल जोन क्लाइमेट कंट्रोल, साथ ही सबसे बड़ी चीज़ कि अडास 2 के जो लेवल फंक्शंस हैं वो हमें यहाँ पर ज़रूर मिलने वाले हैं, जो कि मतलब इस सेगमेंट के अंदर पहली बार आने वाले हैं।
साथ ही सेफ्टी के अंदर भी कोई भी कमी नहीं रखी गई है। छः एयर बैग्स मिलेंगे, फ्रंट में दो, साइड में दो और curtain air bags, hill start control, down hill brake control, ISOFIX seat mounts, front and rear sensors और reverse camera, ABS plus EBD और बहुत सारे आपको चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगी। साथ ही मैं आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पर दिखा रहा हूँ जो कि सर्कुलर है tucson का, जिसको रजिस्टर्ड करवाया गया है। यहाँ पर हमें कुछ डिटेल्स भी देखने के लिए मिल जाती है, जैसे कि ग्रॉस वेट 1980 केजी, जो इसका व्हील बेस है वो है 2755 एम एम एंड जो विड्थ है वो 1865 एम एम, लेंथ है 4630 एम एम एंड जो हाइट है वो है 1665 एम एम। सो गाइज आप देख सकते हैं सारी कुछ डिटेल्स हैं जो कि यहाँ पर रिवील हो गई हैं। सो आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ऑल न्यू tucson की जो ये real life images हैं ये कैसे लगी। साथ ही जैसी ही tucson dealership पर अवेलेबल होती है, मैं आप लोगों के लिए एक वॉक अराउंड रिव्यू ज़रूर लेकर आने वाला हूँ। सो चैनल पर ज़रूर बने रहें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए अपडेट के साथ। Till then take care, be safe and bye bye.